नमस्कार सभी किसान साथियों को। आज की वीडियो में हम तरबूज की उन्नत किस्मों के ऊपर बात करेंगे। इस बार मैं ढाई एकड़ में अपने तरबूज की फसल लगाऊँगा। इससे पहले भी मैंने दो बार लगाई है, लेकिन उस समय मैं थोड़ा सा बीज का चुनाव करने में चूक गया था। मैंने डेमो वाले बीज लिए और मैंने लगा दिए। कंपनी का नाम मैं नहीं लेना चाहूँगा क्योंकि कंपनियाँ बहुत अच्छी थी, लेकिन ये है कि डेमो वाले बीज जो होते हैं या सैंपल वाले होते हैं वो कंपनी चेक करने के लिए किसानों को देती है। कंपनी कोई भरोसा नहीं होता है कि ये अच्छे हैं या नहीं है। मार्केट में वो बीज नहीं आए थे और मैंने लगाए थे। और इस बार मैंने तीन चार तरह की वैरायटियों का चुनाव किया है। सभी अच्छी कंपनियां हैं और अच्छी उन्नत किस्में हैं उनकी। सबसे पहले है सागर सीड्स, फिर है एशियन हाईवे जो राशि कंपनी की एक अलग से डिवीज़न है वेजिटेबल सीड्स की, और एक है यूनिजेन यूनाइटेड जेनेटिक्स जो कि एक जापानी कंपनी है। ये तीन तरह के बीज मैं अपने खेत में लगाऊंगा। तीनों हमारे यहाँ पे खूब चलते हैं। जो किसान हैं पहले से तरबूज की खेती करते हैं वो इन बीजों को खूब लगाते हैं। यूनिजेन कंपनी है वो इस साल मैं ही ट्राई कर रहा हूँ। मेरे पड़ोसी किसान हैं उन्होंने ये बीज नहीं लगाया, वो बोले कि नई कंपनी है हम ट्राई नहीं करेंगे। सागर सीड और ये जो ट्विंकल वैरायटी है ये इन्होंने खूब लगाई है। इसके अलावा नन एम्स का मैक्स आता है वो भी किसानों ने यहाँ खूब लगाया है, खूब अच्छी पैदावार देता है, मिठास भी अच्छी रहती है। और इसके अलावा एक दो कंपनियां और हैं जिनके तरबूज बहुत अच्छे यहाँ से पैदावार ली जाती है किसानों के द्वारा। हमारे यहाँ पे रेतीली ज़मीन है और मीठा पानी है, जो पानी का लेवल है लगभग सौ एक फीट का है। तो किसी की सात साढ़े सात एच पी वाली मोटर है, किसी की दस एच पी वाली मोटर है। दो से तीन एकड़ में एक बार में ड्रिप में पानी चल जाता है। तो तरबूज की खेती करना थोड़ी आसान काम ही है हमारे यहाँ पे। कई किसान वो बेड के ऊपर भी लगाते हैं, कई किसान नालियाँ खोद के उनके अंदर भी लगाते हैं। दोनों तरीके अच्छे हैं। नालियाँ खोदते हैं तो उसके अंदर अच्छे से गबदाई करनी होती है, मिट्टी को भुरभुरी करना पड़ता है, उसके अंदर कई तरह की खाद और दवाइयाँ मिक्स करनी पड़ती हैं। बेड पे लगाते हैं तो अच्छी कंपनी की अच्छी क्वालिटी की मल्च फिल्म हमें बिछानी पड़ती है, उसके नीचे ड्रिप लगानी पड़ती है, ऊपर अच्छे से क्रॉप कवर है वो लगाना पड़ता है अगर हम दिसंबर में बिजाई करते हैं तो। सबसे जो ज़्यादा पसंद की जाती है वो वैरायटी है ट्विंकल, जो कि राशि कंपनी की एशियन हाईवेज कंपनी की एक वैरायटी है। आजकल इसका जो पैकेट है वो बयालीस ग्राम का आने लग गया है। एक पैकेट की प्राइस है आठ सौ रुपये रखी गई है, उसके अंदर पाँच सौ सीड होते हैं। कहने को ये सस्ता पड़ता है, लेकिन ये संख्या में बीज कम आते हैं इसलिए ज़्यादा पैकेट लगाने पड़ते हैं। थोड़ा सा ये दूसरी कंपनियों से कुछ ना कुछ महंगा ही पड़ता है। कहने को ये अठारह से उन्नीस एक हज़ार रुपये किलो का बीज है ये आज के दिन। और पहले पचास ग्राम की पैकेज के अंदर आता था, थोड़े से ज़्यादा ही बीज आते, छः सौ सात सौ ग्राम की, छः सौ सात सौ बीज आते थे। इसके बाद मैक्स वैरायटी है, ये भी खूब पसंद की जाती है, लेकिन किसान एक चीज़ से डरते हैं मैक्स लगाते टाइम।
ये लेट तैयार होता है। अगर इसको हम अगेता लगा देते हैं तो भी ये 120 दिन के आसपास ले लेता है पक्के तैयार होने में। बाकी कंपनी बोलती है कि भैया सत्तर अस्सी दिन में तैयार हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमने पिछले साल अपने गांव में खूब देखा किसानों के, जिन्होंने बाद में ट्विंकल या दूसरी वैरायटियाँ लगाई थी, वो पहले हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो गई थी, लेकिन मैक्स है वो उनसे भी लेट तैयार हुआ था। मिठास बहुत अच्छा है, फ्रूट का जो साइज़ है वो बहुत अच्छा है, अंडाकार है। मार्केट में हम इसको लेकर के जाते हैं तो बहुत आसानी से बिक जाता है। दूसरी वैरायटियों के प्रति ये कुछ ना कुछ महंगा ही बिकता है और जल्दी से माल उठ जाता है। लेकिन ये है कि बहुत अगेता लगाना पड़ता है हमें ये। उसमें फिर थोड़ी सी ये दिक्कत आ जाती है कि क्रॉप कवर वगैरह लगाते हैं, फूल आ जाते हैं, तो उनको मेंटेन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है किसानों के लिए। अगर उनको हम ढक के रखेंगे तो उनका पोलिनेशन नहीं होगा, तो फ्रूट कैसे बनेंगे, थोड़ी पैदावार कहीं ना कहीं घट जाती है, इसलिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेट लगाते हैं किसान तो ये पकने में थोड़ा देरी हो जाती है, फिर ये बिकने में थोड़ी समस्या आती है, क्योंकि फ्रूट का साइज़ भी अच्छा होता है, कलर भी अच्छा होता है, सारी चीज़ें अच्छी होती है, लेकिन तरबूज मार्केट में बहुत जा चुका होता है और मांग भी कुछ ना कुछ गिर चुकी होती है, इसलिए इसके अच्छे भाव नहीं मिल पाते, इसलिए थोड़ा सा इसको किसान अवॉइड करते हैं। लेकिन पैदावार तगड़ी है, सारी चीज़ें तगड़ी हैं। इसके बाद मैंने इसी साल ये अपना जो यूनिजेन का नरगिस गोल्ड नाम से वैरायटी है, ये मैंने चूज़ की थी। मैंने दो तरह की वैरायटियाँ लगाना चाहता था, एक तो ट्विंकल और एक ऐसी इंटरनेशनल जो कंपनी है उसका कोई भी बीज। मैं साइजेंटा का भी ले सकता था, ननएम्स का भी ले सकता था, इसके अलावा और भी बहुत सारी कंपनियां हैं। मैं किसी का भी एक इंटरनेशनल कंपनी का बीज चुनना चाहता था। यूनिजेन का मैंने पहले खीरा और घिया लगा के देख रखी थी पिछले ही साल, बहुत अच्छी पैदावार उनसे मिली थी। जैसा कंपनी वालों ने बताया था, फ्रूट साइज़, उसका कलर, उसका साइज़, सारी चीज़ें सेम थी। तो इसी कंपनी का मैंने बीज ट्राई कर लिया। प्राइस भी ठीक लगा था, तीस हज़ार रुपये किलो के हिसाब से इसका बीज बिक रहा था। पचास ग्राम की पैकेट है एक और पंद्रह सौ रुपये की एक पैकेट मिली थी। हज़ार बीज इसके अंदर हैं। तो मैंने हिसाब लगाया कि यार चलो ठीक ठाक है, ट्विंकल के बराबर ही पड़ेगा, तो एक ये भी मैंने लगाया है। इसके भी छः पैकेट मंगाए हैं और इसकी मैं सीडलिंग तैयार कराऊंगा। जो अपना सागर किंग है उसकी भी सीडलिंग तैयार कराऊंगा। ट्विंकल है उसका थोड़ा सा बीज मैं लगाऊंगा। ये जो पैकेट है मेरे पड़ोसी किसान का है, उनसे मैं वीडियो बनाने के लिए मांग के लेकर के आया था, लेकिन उनके पास जो एक्स्ट्रा पैकेट है वो मैं ले लूँगा और सीडलिंग तैयार कराते टाइम इसको भी मैं साथ में दूंगा। इसके अलावा साइजेंटा कंपनी के बीज आते हैं, सुपर क्वीन, शुगर क्वीन, इसके अलावा और भी बहुत सारी वैरायटियाँ हैं उनकी। मिठास बहुत टॉप क्लास होता है। फ्रूट का साइज़ दो से तीन किलो या साढ़े तीन किलो तक ही मैक्सिमम रहता है।
और एक बेल पे पाँच से छः सात तक फ्रूट लगते हैं। पहली जो हार्वेस्टिंग होती है उसमें फ्रूट का साइज़ साढ़े तीनों किलो, साढ़े तीन एक किलो मिल जाता है। दो से तीन फ्रूट प्रति बेल हमें हार्वेस्टिंग के लिए मिलते हैं। उसके बाद दो तीन फ्रूट और तैयार होते हैं, उनका जो वेट है वो दो से ढाई किलो रहता है। छोटा फ्रूट है लेकिन उसका मिठास बहुत तगड़ा होता है, जिसने एक बार खा लिया दोबारा उसी फ्रूट को मांगेगा वो। और इसके अलावा वचन सीड है, कलश सीड है, कावेरी सीड है और ईस्ट वेस्ट कंपनी है। ये भी कंपनियां मार्केट में हैं और हमारे यहाँ हरियाणा में भी खूब चर्चित हैं ये, और किसान लगाते भी हैं। मेरे एरिया में कम लगाते हैं, लेकिन इसकी इन कंपनियों की कोई वैरायटी मिलती है तो वो भी आप खरीद सकते हैं। इसके अलावा कुछ एक वैरायटियाँ और हैं जो बहुत अच्छी हैं और उनकी मिठास भी अच्छी है, साइज़ भी अच्छा है। एक है टाटा कंपनी का जो धान्य नाम से जो इनकी डिवीज़न है, आप अच्छे से जानते होंगे, तो उनका मधुरस नाम से एक तरबूज आता है। बहुत अच्छा मिठास होता है, अच्छा साइज़ होता है, अच्छी पैदावार होती है, वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। और स्काटा कंपनी का आता है साटो नाम से, एक नंबर की टॉप क्लास वैरायटी है। कैप्सूल में उसका जो फ्रूट है वो आता है और फ्रूट का साइज़ लगभग 10 किलो तक भी उसका मैंने देखा हुआ है। पिछले साल मैंने वीडियो भी बनाई थी, सिरसा में गया हुआ था उस टाइम पे एक किसान के खेत में मैंने देखा था। हर एक बेल पे पाँच पाँच छः छः सात सात फ्रूट निकले थे उनके, और जो साइज़ पहली हार्वेस्टिंग के अंदर था ना वही उनका साइज़ लास्ट हार्वेस्टिंग के टाइम पे भी मिला था उनको। तो ये वैरायटी भी आप ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा नो न्यू कंपनी को बहुत अच्छे से आप जानते होंगे, चाहे खरबूजा का बीज हो, तरबूज का बीज हो, मिठास में इनका कोई तोड़ नहीं है। जन्नत मन्नत नाम से वैरायटी आती है और खरबूजे में भी आती है कई तरह की, नाम मैं फ़िलहाल मैं भूल गया हूँ उनका, वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। साथियों यही कुछ अच्छी वैरायटियाँ थी जो मेरी नज़र में थी। इसके अलावा हो सकता है बहुत सारी और भी अच्छी वैरायटियाँ होंगी, और आप कौन सी वैरायटी लगाते हैं कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नेक्स्ट ईयर जब हम ये खेती करेंगे तो वो वैरायटियाँ भी ज़रूर ट्राई करेंगे, अपने खेतों में लगाएंगे और उनका भी एक्सपीरियंस दूसरे किसानों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। बाकी इन वैरायटियों की जो भी पैदावार होगी टाइम टू टाइम वीडियो भी आती रहेगी और हम इनका एक्सपीरियंस भी आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। अच्छी वैरायटी होगी तो अच्छी बताएंगे, बुरी निकली तो वो भी बताएंगे। बाकी बीज तो मोस्टली एक ही जैसे होते हैं भाई, उन्नीस बीस का फ़र्क होता है। मेन रोल जो रहता है वो हमारी मेहनत का रहता है, टाइमिंग का रहता है और मौसम का रहता है। बाकी खाद पानी का शेड्यूल भी अच्छा होना चाहिए। बीज आप कोई भी लगा लो, अच्छी पैदावार ज़रूर मिलेगी। अगर हम गेहूं लगाते हैं, घर वाले लगा लेते हैं तो हो सकता है चालीस एक मण प्रति एकड़ निकलाएँ। बाहर से मार्केट से बीज खरीद लाते हैं तो वो पचास एक मण निकलाते हैं। लेकिन हम मेहनत करेंगे तभी ये होगा। अगर मेहनत नहीं करेंगे तो घर वाला भी नहीं निकलेगा और बाहर वाला भी नहीं निकलेगा। और कई बार ऐसा भी देखा गया है कि बाहर वाले भी मट्टी कूट देते हैं, मुश्किल से बीस मण भी नहीं निकल पाते। पिछली बार एक दो वैरायटियों का हमने नाम सुना था। बाकी चलो साथियों, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दूसरे किसानों के साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय जवान, जय किसान।